अगर आप किताबें पढ़ते हो और किताबों के शौकीन हो तो इन 3 किताबों को पढ़ लो, आपको और किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगी। और लास्ट वाला जो बुक है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो आपकी जीने का नज़रिया बदल देगा, जीने का तरीका बदल देगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, स्किप मत करना। वेलकम बैक दोस्तों, 100 डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के 27वें दिन में आपका स्वागत है। आखिर हमें किताबें क्यों पढ़ना चाहिए? क्यों जहाँ भी जाओ लोग बोलते हैं कि किताबें पढ़ो, लोगों के बायोग्राफीज पढ़ो, सीखो, ऐसा क्यों बोलते हैं? बिकॉज किताबें हमें जीने का एक नया नज़रिया देती हैं, नया तरीका देती हैं, नए नए इंसाइट्स देती हैं, ताकि हम ज़िंदगी में उनसे सीखें और आगे बढ़ें। सोचिए, एक बंदा अपने लाइफ के पूरे एक्सपीरियंस को, 70 साल 80 साल के एक एक्सपीरियंस को एक बुक में कंपाइल करके रख देता है, एक बुक में समा करके रख देता है, और उस बुक को हम पढ़ें तो उसके 70 साल के एक्सपीरियंस को, 80 साल के एक्सपीरियंस को हम कुछ ही दिन में पढ़ सकते हैं और कुछ ही दिन में समझ सकते हैं। और उसने जो जो अच्छाइयाँ की हम उससे सीख सकते हैं, उसे कर सकते हैं, और जिसने जो जो गलतियाँ की उससे हम लोग सीख सकते हैं, उसे ना करके। दुनिया के जितने भी हाईली इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, जितने भी हाईली सक्सेसफुल लोग हैं, वो आज भी किताबें पढ़ते हैं। इतने हाईली सक्सेसफुल होने के बाद, यू नो, दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर वॉरेन बफेट आज भी 5 घंटे पढ़ते हैं, 5-6 घंटे पढ़ते हैं और लगभग 500 पेजेस डेली पढ़ते हैं। बिल गेट्स साल की 80 किताबें पढ़ते हैं। बताइए, उन लोगों को पढ़ने की क्या ज़रूरत है? वो लोग तो वैसे भी इतने सक्सेसफुल हैं। तो दोस्तों, कौन-कौन सी है वो 3 किताबें, चलिए जानते हैं। सबसे पहले think and grow rich. Think and grow rich के बारे में जो सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट मुझे लगता है, इंडिया के बहुत बड़े यूट्यूबर हैं मुदस्सिर खान, जिनके चैनल का नाम है ये बुक। मुदस्सिर खान बोलते हैं कि थिंक एंड ग्रो रिच सारे सेल्फ हेल्प बुक्स की मदर है, विच इज़ सो ट्रू। आप think and grow rich book की कहानी जानोगे, उसको पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि हाँ, ये बुक है इतनी पावरफुल बुक जो किसी की भी लाइफ को आसानी से चेंज कर सकती है। दुनिया के सबसे बड़े अमीर इंसानों में से एक एंड्रयू कार्नेगी, आज से लगभग 100 साल पहले की बात है। तो एंड्रयू कार्नेगी को लगा कि मुझे इतना ज्ञान है, मुझे इतनी नॉलेज है और इस नॉलेज के ज़रिए मैंने इतना दौलत बनाया, इतना धन बन-, कमाया, तो अगर मैं मर गया तो ये सारी दौलत तो मेरे पास ही रह जाएगी, सीमित रह जाएगी और लोगों के पास नहीं जा पाएगी। उसने एक बहुत अच्छे रिपोर्टर को बुलाया, एक बहुत अच्छे जर्नलिस्ट को बुलाया जिनका नाम नेपोलियन हिल था। तो नेपोलियन हिल को उन्होंने बोला कि मैं आपको अमेरिका के जितने भी बड़े और सक्सेसफुल लोग हैं, जितने भी बड़े अमीर हैं, उन सब का उसने नेपोलियन हिल को कॉन्टैक्ट नंबर दिया, एड्रेस दिया और बोले कि जाओ उनसे बात करो, उनसे पता लगाओ कि आखिर वो ऐसा क्या करते हैं, उनमें ऐसी क्या क्वालिटीज़ है कि वो इतने सक्सेसफुल हैं। और उसने नेपोलियन हिल को बोला कि मैं आपको इसका एक भी रुपया नहीं दूंगा। तो नेपोलियन हिल बहुत चालाक इंसान थे, वो जानते थे कि ये दुनिया के सबसे अमीर इंसान है, वो ऐसा कह रहे हैं तो इसमें जाहिर सी बात है कोई राज छुपी होगी, कोई मिस्ट्री छुपी होगी। तो नेपोलियन हिल 25 साल तक तकरीबन 2500 या फिर 25,000, आई एम नॉट श्योर, लोगों को स्टडी किया और उन लोगों के स्टडीज़ को करने के बाद उसने एक बुक लिखा जिसका नाम है थिंक एंड ग्रो रिच। बताइए, इतने सारे अमीर लोगों को रिसर्च करने के बाद और उनकी क्वालिटीज़ को पता लगाने के बाद उसने एक किताब लिखी, तो सोचिए ये बुक कितनी पावरफुल होगी। और नंबर दूसरा, अगर आपको पैसे के बारे में जानना है, पैसे के बारे में सीखना है, तो आप ये बुक पढ़ सकते हो जिसका नाम है Rich dad poor dad. लोग अक्सर फाइनेंशियली सफ़र करते हैं, फाइनेंशियली परेशान होते हैं और फाइनेंस को लेकर उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और अगर पर्सनल फाइनेंस की कोई नंबर वन बुक है तो वो है Rich dad poor dad, जो 27-28 सालों से नंबर वन बुक है फाइनेंस के फील्ड में। यू नो सरप्राइजिंगली जब rich dad poor dad publish हुआ था तो उससे कोई पब्लिश नहीं करना चाह रहा था। कितनी हैरानी वाली बात है। और तीसरी और सबसे इम्पॉर्टेंट किताब जो मैंने रिसेंटली पढ़ी, जिससे माय माइंड ब्लू अवे, मुझे जीने का एक नया नज़रिया मिला, नया तरीका मिला, किताब का नाम है Mindset, जिसकी ऑथर हैं स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो प्रोफेसर है साइकोलॉजी की, कैरल ड्वेक। कैरल ड्वेक ने बहुत ही ब्यूटीफुली इस किताब को लिखा है और उसमें बताया है कि कैसे Mindset मैटर करता है इंसानों की लाइफ में। आपका Mindset जैसा होगा आप भी वैसे ही होंगे। इंसानों के दो तरह के Mindset होते हैं, एक फिक्स्ड Mindset, एक ग्रोथ Mindset. और यू नो जिसका Mindset ग्रोथ होता है वो लाइफ में बहुत आगे बढ़ता है, बहुत तरक्की करता है। फिक्स्ड Mindset क्या होता है? फिक्स्ड Mindset मतलब कि मैं ये स्किल नहीं सीख सकता, मैं ये क्वालिटी नहीं सीख सकता, मैं वहाँ नहीं जा सकता, मैं वो काम नहीं कर सकता, ये सारे फिक्स्ड Mindset है। और ग्रोथ Mindset क्या होता है? चलो कोई बात नहीं, मुझे नहीं आता लेकिन मैं सीख लूँगा, मैं चला जाऊँगा, मैं ट्राई करूँगा, ये होता है ग्रोथ Mindset. तो ये है वो तीन पावरफुल बुक्स जो किसी की भी लाइफ को चेंज कर सकते हैं, किसी की भी ज़िंदगी को चेंज कर सकते हैं। और आपका इन सब में से कौन सा फेवरेट है कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और इस जर्नी को सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।